वेलकम बेक टू मैजिकल यूटूब चैनल हम आज पहली बार एक वोईस ओवर वीडियो लेके आए है और हम कुछ न्यू न्यू ट्राइक करते रहते हैं जबके पहले वीडियो में मैंने मायक के साथ कुछ गल्दी कर दी थी और आवास कुछ ज्यादा ही भारिया गया था और द्यूसरों वीडियो में भी प्रब्लम हो गई थी आवास कुछ ज्यादा ही लो आ गया था और इस बार हम ट्राइक कर रहे हैं वोईस ओवर का वीडियो और अगली बार हम ट्राइक करेंगे इंग्लिश का वीडियो और आज का हमारा जो टोपिक है माय टॉप टैन फेंटेशी बुक सिर्इज यह वीडियो मैंने वोईस ओवर में इसलिए बनाई है क्योंकि मेरे पास यह तैन बॉक सिरीज अभी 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 अवेलेबल नहीं है और ऐसे लेक्चर दूँ वीडियो बता के इस से अच्छा तो मैं वईस ओवर में ही लेक्चर देता हूँ और हम आज स्टार्ट करने जा रहे हैं पहला वॉइस ओवर वीडियो जिसका नाम है माइ टॉप 10 फेवरेट फेंटेसी बुक सीरीज नमबर 10 क्रोनिकल्स अफ नालमिया यह सीरीज नमबर 10 पर मैंने इसके लग कि यह कुछ मेरे इसाब से कुछ ज़्यादा अंडर रेटेट बॉक सीरीज है लेकिन फिर भी मुझे और कोई बुक सीरीज से जएदा ये बुक सीरीज अच्छे लगती है और फेंटेसी फैमस बुक सीरीज के अंदर आपको देखेंगे तो 30-40 बुक सीरीज है और जीसके अंदर से ये द नहीं नहीं दुनिया पे पहुच जाते है जिसका नाम है नार्निया और उधर हमको देखने को मिलता है बोलते है जानवर वाइट वीच ड्रेगन्स बैटल्स और बहुत कुछ और यह सिरीज मैं इसको नमबर 10 पे रखने वाला हूं क्योंकि यह कोई ज्यादा ही चोटे बच् है नमबर 9 के उपर नमबर 9 हाउस ओफ नाइट सीरीज यह को वाई वेंपायर फेंटेसी सीरीज है और यह इसकी पहली बुक मेरे पास पड़ी हुई है और इसका कंसेप्ट कुछ ऐसा है के टीनेजर्स होते हैं मलदब शहर के कुछ टीनेजर्स के अंदर हॉर्मोनल चेंज के कारण कुछ शर्म मांक्त हो जाते जो विमपैर बढ़ने के लिए और उन लोगों को प्रोट्ध करने के लिए और री कवर करने के लिए एक बोडिंग चभी पातिक के लोती है जहां पर उनको पड़ने 122 आनगो उसले के लिए 201 या इतनी कुछ मुछ डेनी होती है और में पास होना ज़रूरी है और अगर फैल हुए तो उनकी सचा सिफ मौत है नमबर एड दे स्टॉम लाइक आरकार ये सीरीज ब्रेंडन सेंडर सन ने लिखी है जबकि उसकी दो सीरीज लिखी हुए और मिस्ट बॉन और स्टॉम लाकार के जबके लोगों को मिस्ट बॉन से चाहजा स्टॉम लाकार के पसंद है मैंने वह स्टोरी अभी तक एक वीवार पड़ी नहीं है मुझे सिफ उनका कंसेप्ट देखा है और उसी कंसेप्ट और जो विकीपीडिया में पढ़के जो मुझ आँगा अमलब इसके अंदर एक वारियर की कहानी है और वह भी बहुत ही अलग और एकदम हाई लेवल वाला अडवेंचर वाली स्टॉरी स्टॉम लाकार के नंबर सेवन थ्रॉन अफ ग्लास बैसारा जेमास और मैं आपको बताना भूल गया कि हाउज ओफ नाइट सिरीज किस ने लिखी है सोरी हाउज ओफ नाइट सिरीज पी सी कास्ट और उसकी बेटी क्रिस्पिन कास्ट ने लिखी है और इसका फोट आप देख सकते है स्क्रीन पे लेकिन सोरी थोड़ी गल्दी हो गई कि मैं आपको बताना भूल गया और आप समद लेना और बाकी हम यहाँ पर बढ़ते है थ्रॉन ओफ ग्लास के उपर थ्रॉन ओफ ग्लास सारा जेमास ने लिखी हुई पहली बुक सिरीज है और इसका कंसेप्ट बहुत ही बढ़िया है एक लड़की जिसका मौत की सजा सुनाई जाती है लेकिन उसको बचने की भी एक जगा है अगर उसको बचना है अब उसे धुनना होगा कि उस वार्योर की मौत कैसे हुई क्यों हुई और यह सबतों से करना ही पड़ेगा अगर उसे जिंदा रहना हो तो नंबर 6 ब्रोकेन अंपार यह डार्क प्रेंटेसी नोवल सिरीज है और यह मुझे बहुत ही जहदा पसंदे लेकिन तिरी भी सा थोड़ा सा मतलब यह थोड़ी डाउट फुल थींगे फिर भी मैं आपका बताना चाहूंगा कि उसके पापा बच्पन से ही मर जाते हैं और अभी तो हो सिफ टीनेजर ही हुआ था कि उसके सामने उसकी माँ और उसकी बेहन की मौत भी हो जाती है अब उसे एक जंगल में र झाल